जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। बात करेंगे कालचक्र की दसमस्त राशि मकर के बारे में, क्या परिस्थितियां रहने वाली हैं आपके बारे में, किस प्रकार व्यतीत होगा आपका जो मई 2022 का माह है। एक बात और कहना चाहूंगा, प्रतिदिन रात्रि को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे आपके साथ लाइव कॉल के थ्रू कनेक्ट होता हूं। फेसबुक और यूट्यूब दोनों पर लाइव होता है। आप लाइव इसी कार्यक्रम में कनेक्ट होकर के अपने बारे में पूरी इंफॉर्मेशन विद कॉल, कॉल के साथ कनेक्ट होकर के और फ्री ऑफ कॉस्ट जान सकते हैं, आराम से बातचीत कर सकते हैं। तो आप लोग मेरे साथ लाइव में भी कनेक्ट हो सकते हैं। हम आपके लिए हर एक प्रकार से सहयोग करने का, सहायता करने का प्रयास करते हैं। प्रत्येक जानकारी आपके लिए लेकर के आते हैं। बात कर लें मकर को लेकर के किस प्रकार व्यतीत होगा आपका जो मई का महीना है। तो राशि स्वामी जैसा कि सेकंड हाउस में पहुंच चुके हैं, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को ही चले गए हैं, आप जानते हैं। साथ में मंगल का गोचर रहने वाला है, गुरु और शुक्र गोचर करेंगे थर्ड हाउस के अंतर्गत, राहु और सूर्य गोचर करेंगे फोर्थ हाउस के अंतर्गत और बुध का जो गोचर रहने वाला है वो फिफ्थ हाउस में रहने वाला है। टेंथ हाउस में जाकर के केतु गोचर करेंगे। क्या ये पूरा जो संयोग है किस चीज को बनाने वाला है, सर्वप्रथम हम हेल्थ को लेकर के चर्चा करेंगे, स्वास्थ्य को लेकर के बात करेंगे, क्योंकि मंगल साथ में गोचर करेंगे जो कि एकादश भाव के स्वामी हैं और फोर्थ हाउस के स्वामी हैं। इनका जो, आ, जो गोचर है, मंगल की परिस्थिति अगर पापग्रह के साथ गोचर देखा जाए, पापग्रह के साथ अगर गोचर की परिस्थितियां आपकी देखी जाए तो बहुत अच्छी नहीं मानी जाती है। यहां पर ये कंडीशन आपके मानसिक स्वास्थ्य को लेकर के, शारीरिक स्वास्थ्य को लेकर के तो बहुत ज्यादा परेशान करती हुई नहीं दिख रही है, लेकिन अगर मानसिक स्वास्थ्य को लेकर के बात करें तो परेशान होती हुई करती हुई दिख रही है। एक मन में बड़ी उलझन सी रहने वाली है, एक मन में बड़ी अशांति सी रहने वाली है, एक मन में जो सेटिस्फेक्शन चाहिए वो मानसिक सेटिस्फेक्शन कहीं ना कहीं आपको नहीं मिलती हुई दिख रही है। घर में ना तनाव होने के कारण, घर में लड़ाई झगड़ा होने के कारण, घर में तनाव का वातावरण होने के कारण आप परेशान रहेंगे। अगर घर में तनाव का वातावरण हो, अगर घर में अशांति की परिस्थिति हो, तो ऐसे कंडीशन में जब भी ऐसा लगे कि घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है या किसी से तनाव हो रहा है, तो आप शांत बैठ जाएं, ठीक है, गंगा जल थोड़ा सा पी लें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करना प्रारंभ कर दें। आप देखेंगे आपके घर में तुरंत शांति की प्राप्ति होगी, बहुत समय नहीं लगेगा, तुरंत आपके घर में मानसिक शांति की जो प्राप्ति है वो आपको होती हुई नजर आ पाएगी। तो ये परिस्थिति पर ध्यान देंगे तो निश्चित रूप से आपके लिए एक अच्छा सहयोग बनने वाला है। दूसरी बात अगर लेकर के देखें, आपको अपने शब्दों पर बड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा। जल्दबाजी में आकर के जो शब्द आपके द्वारा बोले जाएंगे या आवेश में आकर के जो शब्द बोले जाएंगे, उन शब्दों को लोग आपके बढ़ा चढ़ा करके, तोड़ मरोड़ करके पेश करेंगे। किसी भी आप क्षेत्र में, चाहे पॉलिटिकल क्षेत्र में है, मीडिया में है, साधारण जीवन जी रहे हैं, जिस प्रकार की परिस्थिति में है, तोड़ मरोड़ करके पेश करेंगे और उसके कारण आपको बड़ी मानसिक व्यथा होगी कि मैंने ऐसा तो कहा नहीं था, लोगों ने आखिर इस प्रकार से क्यों हमारे बारे में विचार किया या किस प्रकार से कहा। तो ये एक चिंता का विषय रहेगा। शब्दों को सोच समझ करके, तोल करके बोलें ताकि आपके शब्दों को गलत तरीके से प्रयोग ना किया जाए। हाँ, भाई बहनों का अच्छा संयोग प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। एजुकेशन में एक अच्छा रिजल्ट प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। मित्रों का बड़ा सुंदर सहयोग प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। प्रेम संबंध बनता हुआ दिख रहा है। <coughs> प्रेम में चल रही खटास दूर होती हुई दिख रही है। तो ये जो संयोग की बात की जाए, ये संयोग आपका अच्छा दिख रहा है। एक चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट दिख रही है, फोर्थ हाउस में राहु और सूर्य का गोचर होगा और ये गोचर 14 तारीख तक रहेगा। तो 14 तारीख तक की जो परिस्थिति आपकी नजर आ रही है वो इस प्रकार से है कि माता या पिता के स्वास्थ्य में बड़ी दिक्कत और उनके जीवन के लिए नुकसानदायक संयोग आपकी राशि में दिख रहा है। तो यहां पर भी मुझे लगता है कि बहुत परमात्मा की कृपा प्राप्त करने की आवश्यकता है। माता पिता से संबंध खराब होने के संयोग भी हैं, तो यदि माता पिता से संबंध खराब होते हैं या किसी प्रकार से दिक्कत होती है, सूर्य को जल दीजिए और सूर्य का दान कीजिए, ये आपके लिए एक अच्छे परिस्थिति को लेकर के आएगा। एजुकेशन की दृष्टि से मैंने आपको बताया ही है कि संबंध अच्छा दिख रहा है, आपके लिए बेहतरीन है। भाग्य का सहयोग मिलने वाला है, एक बड़ा अच्छा संयोग आपके लिए बन रहा है और ये राजयोग कारक है। पंचम भाव के स्वामी शुक्र का जो दृष्टि होगा वो नाइन्थ हाउस पर रहने वाला है और ये रहेगा आपके लिए 23 तारीख तक। और नाइन्थ हाउस के स्वामी जो बुध हैं वो आकर के पंचम भाव में गोचर करेंगे। तो ये जो दोनों संबंध है वो एक प्रकार का राजयोग कारक संबंध है। अगर ये संबंध बनता है तो हमें कोई महत्वपूर्ण पद प्राप्त होता है, हमारे भाग्य का सपोर्ट हमें मिलता है, हमें मानसिक शांति प्राप्त होती है और हम जीवन में आगे बढ़ पाते हैं। स्पेशली जो लोग राजनैतिक क्षेत्र में हैं और किसी पद की उम्मीद रखते हैं तो उनको वो पद मिलता हुआ दिख रहा है। तो ये संयोग पूरी तरह से अच्छा दिख रहा है, लेकिन किस किस चीज को लेकर के खराब है। अच्छे अगर बात की जाए, वैसे फिजिकल हेल्थ को लेकर के देखा जाए तो अच्छा दिख रहा है, भाई बहनों से संबंध को लेकर के अच्छा दिख रहा है, भाग्य को लेकर के अच्छा दिख रहा है, आत्मविश्वास को लेकर के अच्छा दिख रहा है, संतान को लेकर के अच्छा दिख रहा है, एजुकेशन को लेकर के अच्छा दिख रहा है, माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर के खराब दिख रहा है, मानसिक अशांति का संयोग दिख रहा है और उसके साथ साथ किसी अपने प्रियजन से बिछुड़ने का संयोग है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो आपकी राशि में नजर आ रही हैं।
आ, बहुत सारी जानकारी देना यहाँ पर पॉसिबल नहीं होता है, आप जानते हैं प्रतिदिन, इसीलिए रात्रि में 9 बजे और दोपहर को 12 बजे आप सबके साथ लाइव कनेक्ट होता हूं, ताकि आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट अपने बारे में लाइव में जानकारी प्राप्त कर, कर पाएँ। आफ्टर लाइव बात करेंगे तो कॉल अपॉइंटमेंट आपको लेनी होती है, उसके साथ आप बात कर पाते हैं। कोई भी यज्ञ अनुष्ठान कराना है, कोई पूजन पाठ इत्यादि कराना है, कोई रत्न रुद्राक्ष प्राप्त करना है तो भी संस्था सदैव आपके साथ है, आप उस पर कर सकते हैं। तो यहाँ कार्यक्रम को मैं विराम देता हूँ। आप लोग सदैव जुड़े रहें, आप लोग प्रसन्न रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम। बहुत धन्यवाद।